नाउ क्वेश्चन थ्री का फर्स्ट पार्ट देखिए, evaluate tan inverse root three minus sec inverse of minus two. अब यहाँ चेंज क्या आया है कि यहाँ दो टर्म हमें एडिशन में या सब्ट्रैक्शन में करके दे रखी होंगी, तो कोई चेंज क्वेश्चंस के अंदर नहीं है, दोनों को हम अलग-अलग सॉल्व कर लेंगे और फिर वैल्यू यहाँ रख करके हम इसको सॉल्व कर देंगे। तो हम पहले इस tan इनवर्स रूट थ्री को हम मान लेते हैं आपका थीटा, और यहाँ से ये वैल्यू इधर चली जाएगी तो ये बन जाएगा tan theta is equal to root three. Tan जो है वो रूट थ्री किस पर होता है हमारा, टेन रूट थ्री होता है हमारा सिक्सटी पर, यानी कि टेन पाई बाई थ्री। इनकी टेंजेंट वैल्यू इक्वल है तो जो थीटा है वो पाई बाई थ्री के इक्वल होगा, यानी इस टर्म को सॉल्व करने पर वैल्यू पाई बाई थ्री आ रही है। अब अगर हम दूसरी टर्म को यहाँ सॉल्व करें तो इसको हम मान लेते हैं लेट से सम phi, let sec inverse of minus two is equal to phi, इसको इधर ले आएंगे तो sec phi is equal to minus two. तो सेक जो है वो टू किस पर होता है, सेक टू होता है हमारा सिक्सटी पर, तो टू की जगह हम लिख सकते हैं सेक पाई बाई थ्री। अब बाहर माइनस साइन है, साइन में टेन में तो फॉर्मूला होता है कि हम माइनस को अंदर ले जाते हैं, बट यहां पर क्या होगा, तो यहां आप देखिए this is zero pi by two pi, हम एंगल को ब्रेक करेंगे पाई माइनस, यानी sec pi minus pi by three, ऐसा लिख सकते हैं। आप पूछे सर ऐसा कैसे हुआ, तो ज़रा चेक करिए, पाई माइनस मतलब सेकंड क्वाड्रेंट, सेकंड में आपका जो सेक है वो नेगेटिव होता है और पाई पर नो चेंज तो सेक आ गया और ये एंगल, यानी minus of sec pi by three को हम sec pi minus pi by three लिख सकते हैं। तो ज़रा आप समझिए कि यहाँ पे हो जाएगा sec two pi by three is equal to sec phi, इनकी सेक वैल्यू इक्वल है तो phi is equal to two pi by three, और आप चेक करें तो ये सेक की प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच में भी है आपका, एंड ये भी आपका क्या है, टेन की प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच में है।
अब दोनों की वैल्यू आप कहाँ पुट कर देंगे, आप यहाँ पुट कर देंगे, तो क्या हो जाएगा, this implies pi by three minus two pi by three, LCM आ गया three, so pi minus two pi that is equal to minus pi by three. तो इस पूरी टर्म को सॉल्व करने पर जो वैल्यू आ रही है वो माइनस पाई बाई थ्री आ रही है।